नमस्कार दोस्तों, मैं रविरंजन और आप सभी का Victory Mentorship प्रोग्राम में स्वागत है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। आप सभी अच्छे तरीके से अपने अध्ययन में लगे होंगे। साथ ही साथ आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं IUCN का वर्गीकरण, उसमें हम डिस्कस करेंगे कि IUCN की स्थापना कब हुई, कहाँ पे मुख्यालय है और ये सारी चीजें जो है एग्जाम में पूछी जाती है, कौन-कौन से रिपोर्ट जारी करता है। ठीक है, अभी तक आप लोगों ने मेंटरशिप का चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है, तो जल्दी से आज की सेशन की हम शुरुआत करते हैं जो कि काफी एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ आप मेरे बारे में आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। साथ ही साथ आगे बढ़ें तो हम डिस्कस करेंगे आज IUCN का वर्गीकरण। आखिरकार इसमें किन-किन बातों का ध्यान रखना है और एग्जाम में क्या पूछा जा सकता है, क्योंकि इस टॉपिक से R O, A R O, state PCS, UPSC, one day exam, सभी एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इसमें हम आज डिस्कस करेंगे कि IUCN यानी कि सरकार और नागरिकों, जो समाज की सदस्यता वाली एक जो संघ है, उसको हम आज डिस्कस करेंगे अच्छे तरीके से। इसमें प्रजातियों की संख्या में गिरावट आ रही है, भौगोलिक क्षेत्र में उनकी स्थिति के आधार पर जो आकलन किया जा रहा है उनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। इसकी स्थापना, मुख्यालय, ठीक है, और इनके द्वारा कौन सी बुक जारी की जाती है जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। ठीक है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि IUCN है क्या। ठीक है, एक संस्था के रूप में इसको हम कह सकते हैं, एक संघ के रूप में कह सकते हैं, जिसमें सरकार और नागरिक समाज की सदस्यता वाला एक संघ है, संगठन है के रूप में ये जाना जाता है। इसमें किन-किन बातों को ध्यान में रखा जाता है, तो इसमें प्रजातियों की संख्या में गिरावट, साथ ही साथ भौगोलिक क्षेत्र में उनकी स्थिति के आधार पर इनका आकलन किया जाता है, है ना। इसका आकलन किया जाता है, देखा जाता है कि कितने जीव जंतुओं की संख्या बढ़ी है, कितने जीव जंतुओं की संख्या घटी है, इन सभी बातों का इसमें जो है ध्यान दिया जाता है। साथ ही साथ इसकी जो स्थापना है 1948 में हुई थी, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। और इसका मुख्यालय कहाँ पे है, तो स्विट्जरलैंड पे। इन पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है। मुख्यालय स्थापना। साथ ही साथ क्या है, एक संघ है और ये 1966 से आईयूसीएन के द्वारा रेड डाटा बुक जारी करता है। 1966 से 1966 से आईयूसीएन के द्वारा ये रेड डाटा बुक जारी करता है और ये सूचित प्रजातियों के संरक्षण प्रबंधन के लिए एक मार्गदर्शक के रूप में जाना जाता है। तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। इसको जो है, इसको अलग-अलग कलर से अलग-अलग पेज के रूप में इसको वर्गीकरण किया जाता है, इसको डिवाइड किया जाता है, क्लासिफिकेशन किया जाता है। यानी कि जो गुलाबी पेज वाले होंगे, ठीक है, जो गुलाबी पेज वाले होंगे, गुलाबी पेज वाले होंगे, गुलाबी पन्ने वाले होंगे, जो पृष्ठ पर अत्यधिक, यानी कि क्या शो अप करेगा, तो ये गुलाबी पन्ने वाले जो हैं संकटग्रस्त प्रजातियों को इंडिकेट करेगा, दिखाएगा। जो गुलाबी पेज वाले होंगे वो आपके संकटग्रस्त प्रजातियों को दिखाएगा और जो हरे पृष्ठ वाले होंगे, हरे पेज वाले होंगे, वो आपके प्रजातियों के लिए उपयोग की जा रही है, यानी कि जो पहले जो है आपका संकटग्रस्त थी, परंतु अब ये विलुप्त होने से या समाप्त होने से, है ना, विलुप्त होने से या समाप्त होने से खतरे से बाहर है, मतलब इनकी जनसंख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, है ना। देखते हैं कि ग्रीन लाइन का मतलब आप इसकी संख्या, है ना, ग्रीन लाइट का मतलब आप देखते हैं कि आप जा सकते हैं, ठीक ठाक है स्थिति, ठीक है। ऐसे ही ये हरे पेज वाले जो है संकटग्रस्त प्रजाति तो थी, परंतु इनकी स्थिति, इनकी जनसंख्या में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। साथ ही साथ जो विलुप्त हो चुकी हैं, जो विलुप्त हो चुकी हैं, यानी कि ऐसे जीवों का ऐसा वर्ग जिनका अंतिम जीवित जीव भी मर चुका है, अंतिम जीवित जीव भी मर चुका है, लाइक अ डायनासोर, यानी कि उसका प्रजाति अभी तक देखने को नहीं मिला है। जो जीवित प्रजाति था वो भी पूरी तरह से समाप्त हो चुका है। साथ ही साथ आगे क्लासिफिकेशन में हम देखते हैं कि वन में विलोपित, वन में विलोपित यानी कि जाति वनों से पूर्णता खत्म हो चुकी है, है ना, पूरी तरह से जंगल से जो है इनकी संख्या समाप्त हो चुके हैं और बचे हुए सदस्य केवल, बचे हुए सदस्य केवल जो है बच्चे जंगल से पूरी तरह से समाप्त हो गए और जो बचे हुए सदस्य हैं वो आपके चिड़ियाघर में और अपने मूल निवास के स्थान से अलग करती है या इनके लिए जो है आर्टिफ-, आर्टिफिशियल रहने की व्यवस्था की गई है। आर्टिफिशियल रहने की व्यवस्था है ना, कह सकते हैं आप लोग चिड़ियाघर है, है ना, नेशनल पार्क जो है वो आपका एक तरीके से नेचुरली हो जाता है, ठीक है। ये सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे गंभीर रूप से संकटग्रस्त, गंभीर रूप से संकटग्रस्त, यानी कि ये आईयूसीएन के द्वारा आईयूसीएन के द्वारा किसी भी मापदंड को पूरा करता है, ठीक है। और इसमें जो है वन विलोपित होने के अत्यधिक उच्च जोखिम का सामना करना पड़ता है, उच्च जोखिम का यहाँ पे सामना करना पड़ता है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे कुछ बातों को और भी ध्यान देते हैं जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट है। इनकी कुछ माप है ना, मानदंड है, यानी कि इनकी जनसंख्या में कमी, यानी कि पिछले 10 साल में 90% से 90% या इससे अधिक जनसंख्या में कमी देखने को मिला है। उदाहरण के लिए आप अपने स्क्रीन पर देखेंगे तो यहाँ पे हमने एमूर टाइगर, क्लोथ कोलर है ना, कोला चीता आपका हो गया, बेस्ट गोरिल्ला हो गया, किंग कोबरा हो गया, ठीक है, हिप्पी हिप हॉप हो गया, एलिफेंट रुटल हो गया, अफ्रीका है ना, या अफ्रीकन एलिफेंट हो गया। ये सारे चीजों, इन सभी की संख्या दिन प्रतिदिन घटती जा रही है। साथ ही साथ जनसंख्या का आकार 50 से कम वैक्स जीवों की संख्या बढ़ रही है। इसमें हम कह सकते हैं कि 10 साल के अंदर 50% जनसंख्या कम होने का अनुमान है। आने वाले समय में 10 साल के अंदर इनकी संख्या जो है बिल्कुल ही आधे पर आ जाएगी, 50% पर आ जाएगी। इसको भी हमें ध्यान में रखना है। और इसमें वन में विलोपित होने का, वन में जो विलोपित होने का खतरा है वो बहुत ज्यादा देखने को मिल रहा है, क्योंकि हम लोगों ने जंगल जमीन को काट करके अपने स्वार्थ के अनुसार उसमें खेती करना और पेड़ पौधों का उपयोग जो है मेडिसिन और अन्य चीजों के लिए हम उपयोग कर रहे हैं। तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। और साथ ही साथ यहाँ पे संकटग्रस्त जो है एंजाइड में देखेंगे तो इसमें हम कह सकते हैं कि इसके लिए जो खतरा है या संकटग्रस्त लिस्ट में शामिल है उसकी संख्या, उसकी संख्या में कितनी कमी आई है। पिछले अगर 10 साल की बात करें तो संकटग्रस्त प्रजातियों में 10 साल की बात करें पिछले तो 70% जनसंख्या में कमी आई है, 70% जनसंख्या में कमी आई है। और साथ ही साथ इसमें हम कहें तो दो, जो, हाँ, 250 से कम वैक्स आबादी के रूप में यहाँ पे देखने को मिलता है। साथ ही साथ यहाँ पे 20 साल में 20% आबादी में जो है यहाँ पे वन से विलुप्त होने का खतरा यहाँ पे देखा जाता है। प्रजातियों की संख्या में कमी आती है, 20% होने की संभावना है और संकट संकटग्रस्त प्रजाति में जो है विलुप्त होने का खतरा अधिक देखने को मिलता है। तो इन सभी बातों को भी हमें ध्यान में रखना है। और अगर सुवेद्य की बात करें तो इसमें हम जनसंख्या में कमी आएगी, ठीक है, दस हजार की संख्या में कमी आ सकती है, ठीक है। अगले 100 साल में इसकी आबादी जो है जंगल से, जंगल से जो है लगभग 10% कम होने का खतरा इसमें दे, देखा जा सकता है। साथ ही साथ ठीक है, साथ ही साथ इसमें आपको वन में जो खतरा है ये सारी चीजें देखने को मिलेगी। और संकटपन वाली दृष्टि में देखेंगे तो इसका एक वर्ग जो है संकटपन, ये मूल्यांकन मापदंडों के अनुसार ये गंभीर रूप से जो है संकटग्रस्त, संकटग्रस्त के साथ साथ सुवेद और आने वाले टाइम में निकट भविष्य में एक खतरे की श्रेणी के रूप में देखने, है ना, एक निकट खतरे के रूप में खतरा पास में आ रहा है, ऐसी समस्या हमें देखने को मिलता है। तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। साथ ही साथ अगले पॉइंट की ओर चले तो देखेंगे संकट मुक्त। तो संकट मुक्त में क्या है कि जो गंभीर रूप से संकटग्रस्त हैं, संकट मुक्त में कौन? जो गंभीर रूप से संकटग्रस्त हैं, जिसमें हम कह सकते हैं संकटपन के लिए कुछ मापदंडों को अपनाना, कुछ है ना, कुछ कैटेगरी को अपनाना, ये सारी चीजें इसमें देखने को मिलता है। कुछ आंकड़े हैं, कुछ आंकड़े अपर्याप्त होते हैं जो सही दिशा में सही टाइम पर वो प्राप्त नहीं हो पाते हैं। ठीक है, जब किसी वर्ग या वितरण या आबादी की स्थिति के आधार पर ये विलुप्त होने के जोखिम का प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से आकलन के लिए जो है अपर्याप्त जानकारी उपलब्ध होती है। ठीक है, तो इसको भी आप लोगों को समझना है। और इसमें जो है अनकलित यानी कि यहाँ पे जो है मापदंडों के लिए जो है मूल्यांकन नहीं किया जा सकता है। ठीक है, यानी कि ये वर्ग जो है अनुकलित और इसका अभी तक मापदंडों के अनुसार जो है यहाँ पे मूल्यांकन नहीं किया जा सकता है, तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। कुछ नई प्रजातियां मिली हैं जिसको आप लोगों को ध्यान में रखना है और ये पेपर में पूछे जाने की संभावना है स्टेट पीसीएस में, यूपीएससी में और साथ ही साथ वनडे एग्जाम में। यहाँ तक कि अभी बिहार में जब पीसी है ना बीपीएससी हुआ था 69, उसमें भी इससे क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो देखिएगा त्रिमेरु सुरुस सांप जो कि ये अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिला है और अगर हम इसकी अदर इंफॉर्मेशन की बात करें तो ये हरे पिट वाइपर सांप की एक नई प्रजाति है। हरे हरे पिट वाइपर सांप की एक नई प्रजाति है। ठीक है, तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। ठीक है, आपका अगला देखेंगे अमरोट, अमरोटल फूस नवदा, जो कि नवदा टाइगर रिजर्व में देखने को मिला है और ये ताजे जल के केकड़े की नई प्रजाति है। ताजेपन में है ना, ताजे जल में जो केकड़े होते हैं उनको यहाँ पे देखा जाता है। स्पीलिया जेबरा, ठीक है, स्पीलिया जेबरा एक तितली की प्रजाति है जो कि राजस्थान में देखने को मिली है। ठीक है, ब्रह्म कमल फूल, ब्रह्म कमल फूल, ब्रह्म कमल फूल कहाँ पे देखने को मिला है? तो ये हिमालय के क्षेत्र में देखने को मिला है और हम कह सकते हैं कि हिमालय, हिमालय फूलों का राजा ब्रह्म कमल फूल जो है हिमालय फूलों का राजा जो है, और ये उत्तराखंड का राजकीय फूल भी है। उत्तराखंड का ये राजकीय फूल भी है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। उत्तराखंड पीसीएस में पूछे जाने की संभावना है, उत्तराखंड पीसीएस में पूछे जाने की संभावना है और साथ ही साथ अदर एग्जाम में भी ये पूछा जा सकता है, ठीक है, कि उत्तराखंड का राजकीय पुष्प क्या है, ठीक है, तो ब्रह्म कमल फूल है, ठीक है, और ये हिमालय क्षेत्र में और इसको हिमालय फूलों का राजा भी कहते हैं, ठीक है, इसको भी आप लोग को ध्यान में रखना है। गोल्डन वर्डविंग, अगला जो अगला जो प्रजाति है गोल्डन वर्डविंग, जो कि उत्तराखंड में भारत की सबसे बड़ी तितली है। गोल्डन गोल्डन वर्डविंग जो कि उत्तराखंड की भारत की सबसे बड़ी तितली है, इसको आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, ठीक है, तो टेस्टरोटेम जो कि तमिलनाडु के तट पर समुद्री आक्रेस्कु जीवों की एक नई प्रजाति है, ठीक है। आगे देखेंगे तो ग्लोब एंडरसोनी जो कि तीस्ता नदी घाटी के क्षेत्र में सीमित है और वैज्ञानिकों ने इस दुर्लभ तथा अत्यंत संकटग्रस्त पौधों को हल करने में पुनः खोज की है, ठीक है। और इसको जो है आईयूसीएन की स्थिति में अत्यधिक संकटग्रस्त प्रजाति में इसको जो है क्रिटिकल इंजर्ड में इसको शामिल किया गया है। एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है यूपीएससी एग्जाम में, स्टेट पीसीएस में, ठीक है, काजी 106 एफ ये वाला, ये प्रजाति का नाम है, ये प्रजाति का नाम है काजी 106, काजी 106 एफ। ये पूछा जाएगा कि काजी 106 एफ ये क्या है, ये क्या है, तो ये टेपी है ना, ये टेवी टाइगर, ठीक है, टेवी टाइगर और स्ट्रॉबेरी टाइगर के नाम से भी जाना जाता है। ये टेवी टाइगर है और स्ट्रॉबेरी टाइगर के रूप में भी जाना जाता है। और ये बाघ जो है केवल, ये बाघ जो है केवल, ये जो टाइगर है जो केवल, ये आपके असम में काजीरंगा नेशनल पार्क में पाया जाता है, जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। काजी वन जीरो एफ, ठीक है, भारत में सुनहरा बाघ गोल्डन टाइगर के रूप में केवल असम में, केवल असम में, भारत में केवल असम में काजीरंगा नेशनल पार्क में पाया जाता है, ठीक है, जो कि आपको ध्यान में रखना है। आगे चलेंगे तो देखेंगे संची जो थोरेक्स सिक्रोसिम जो कि अरुणाचल प्रदेश में खोजी गई एक मछली का, एक मछली की नई प्रजाति है, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये जो चीजें बताई जा रही है, नई नई प्रजातियों की खोज हुई है, उसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। और कुछ हम आपको भारत में वन्य जीव विविधता है उसके बारे में भी दो दो तीन तीन पॉइंट बता रहे हैं, जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। हिमालय की तलहटी जो कि वनस्पति के रूप में प्राकृतिक मानसूनी सदाबहार और अर्ध सदाबहार वन और तराई क्षेत्र में पाई जाने वाली प्रमुख प्रजातियां इसमें कौन कौन सी हो सकती हैं? तो इसमें हो सकता है आपका साल हो सकता है, लंबे घास हो सकते हैं, लंबे बाँस हो सकते हैं, सहतूत वृक्ष हो सकते हैं, सावन हो सकते हैं और लंबी घास के मैदान भी हो सकते हैं। साथ ही साथ इसमें जीव जंतु आपके हाथी, सांबर, चीतल, ठीक है, पाड़ा और आपका लकड़बग्गा, ये सारी चीजें देखने को मिलता है। पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में आपका अगर वनस्पति की बात करें तो यहाँ पे मौसम जो है, यहाँ पे प्राकृतिक मानसूनी सदाबहार और अर्ध सदाबहार और यहाँ पे बुरांस और छोटी बड़ी बाँस, ठीक है, और संटी हुई बाँस जो अल्पाइन चरगाहों के साथ पाई जाती है। यहाँ पे जीव जंतु की बात करें तो जीव जंतु यहाँ पे आपका थार देखने को मिलेगा, भराल देखने को मिलेगा, चीरू देखने को मिलेगा, तिब्बती मृग देखने को मिलेगा और यहाँ पे कश्मीरी मृग ये और सुनहरी बा है ना, सुनहरा बाज यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। इन बातों को ध्यान में रखिएगा। साथ ही साथ अगर बात करें हम पूर्वी हिमालय की, तो पूर्वी हिमालय में वनस्पति के प्रकार कैसे हो सकते हैं, तो इसमें आपके जो है, है ना, जलवायु जलवायु भौगोलिक क्षेत्र के रूप में देखे जा सकते हैं। और ये आपको जो है अटलांटिक, उप अटलांटिक शीतोष्ण, उपोष्ण और उष्ण कटिबंधीय और सदाबहार और यहाँ पे अर्ध सदाबहार, ये सारी चीजें देखने को मिलेंगी। और साथ ही साथ यहाँ पे बात करें तो पूर्वी हिमालय के तलहटी में साल के वन और सदाबहार वृक्ष जो है कि बहुत मात्रा में देखने को मिलता है। और यहाँ पे 2000 से 2000 मीटर से अधिक ऊँची पहाड़ियों पर उपोष्ण वन देखने को मिलेगा, ठीक है, जिसमें ओक हो गया, ओक के साथ साथ आपका लॉरेंस हो गया जो कि फन से ढकी हुई संडी हो गई, चीड़ हो गया, देवदार हो गया और यहाँ पे चंदन जैसी लकड़ियाँ भी देखने को मिलेगी, ठीक है। अगर हम जंतु की बात करें तो यहाँ पे लाल पांडा हो गया, ठीक है, जंगली बेंजर्स हो गया, कटीली शाही होगी, ठीक है, विशाल एक सींग वाला गैंडा हो गया, एशियन हाथी हो गई। तो ये सारे जीव जंतु यहाँ पे देखने को मिलते हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। इन बातों को भी आप ध्यान में रखिएगा। अगर हम बात करें इसी प्रकार से आगे प्रायद्वीपीय भारत की बात करें तो इसमें कौन-कौन से वनस्पति है, कौन-कौन से जीव जंतु है, इनको भी आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। इसमें देखेंगे प्रायद्वीपीय भारत में वनस्पति की बात करें तो उत्तर से पूरब की ओर जाने पर, उत्तर से पूरब की ओर जाने पर साल के वृक्ष और यहाँ पे दक्षिण पठार में जो है टीक वृक्ष की प्रधानता देखने को मिलती है, जो कि पश्चिमी घाट में सदाबहार वनस्पति देखने को मिलेगा। और यहाँ पे अरावली पर्वत और राजस्थान के सूखे हुए क्षेत्र में कुछ बिखरे हुए पेड़ है ना, जो मरुस्थलीय एरिया है उसमें आपको पता है कि झड़ी है ना, कटीली झाड़ियाँ होती है, ठीक है, कटीली झाड़ियाँ होती है, साथ ही साथ इसमें आपकी झाड़ियाँ हो गई, ठीक है, जो कि कम पानी में भी जीवित रहती हैं, ठीक है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे कौन-कौन से जीव जंतु मिल सकते हैं, हालू, भालू हो गया, हाथी हो गया, जंगली, ठीक है, जंगली भालू हो गया यहाँ पे, ठीक है, ढोल हो गया, जंगली कुत्ता हो गया, बाघ, तेंदुआ, चीता, शेर, ये सारी चीजें। लेकिन ये ध्यान रखना कि प्रायद्वीपीय भारत जो है इसमें ये कुछ एरिया, कुछ एरिया जो है आपका यहाँ पे अरावली तथा राजस्थान का एरिया है ना, अरावली और यहाँ पे जो है आपका राजस्थान का एरिया को ये टच करता है, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है। अब बात करते हैं मरुस्थली क्षेत्र के बारे में। तो यहाँ पे आप सभी को बहुत अच्छे से पता है कि कम पत्तियों वाले, यहाँ पे कम पत्ती वाले कटीले पेड़ है ना, बबूल, ठीक है, खेजरी, खेजरी अवार्ड भी दिया जाता है और खेजरी के लिए जो है, है ना, खेजरी आंदोलन भी हुआ था। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा कि खेजरी एक पेड़ भी है, इस पेड़ के लिए आंदोलन भी हुआ है और ठीक है, और खेजरी के लिए जो है अमृता बाई बिश्नोई को है ना याद में इसको जो है खेजरी अवार्ड भी दिया जाता है राजस्थान में, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। कि आपका हो गया बेर हो गया, कैक्टस हो गया, ये सारे पौधे यहाँ पे देखने को मिलता है। और यहाँ पे, यहाँ पे जो है great India birds, great Indian birds, पक्षियों में ज्यादा पीने वाला, पक्षियों में ज्यादा पानी पीने वाला, आप सोच रहे होंगे पीने वाला, पीने वाला मतलब पक्षी शराब थोड़ी पी सकता है, पानी। तो जो आपका वर्ड है, है ना, ग्रेट इंडियन बर्ड्स, जो कि पक्षियों में सबसे ज्यादा पानी पीता है, इससे भी आप ध्यान में रख सकते हैं। इसमें बंगाली लोमड़ी है, भेड़िया है, चूहा है, ये सारी चीजें यहाँ पे देखने को मिलता है। और मरुस्थली छिपकली में, यहाँ पे मरुस्थली छिपकली में आपको गेको मिलेगा, जो कि आपको ध्यान में रखना होगा। और स्तनधारियों में, स्तनधारियों में आपका जो है कृंतक, जो कि सबसे बड़ा समूह के रूप में देखने को मिलता है, इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं अगले टॉपिक की ओर, देखते हैं कुछ अन्य प्रजाति हैं जिसमें आपका हम अब बताएँगे कि आई यू सी एन में कौन-कौन से, ठीक है, आई यू सी एन में कौन-कौन सी प्रजातियों को लिस्टेड किया गया है और किस कैटेगरी में उसको शामिल किया गया है, ठीक है, उनकी आई यू, आई यू सी एन में उनकी स्थिति क्या है और आवास और कुछ महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन क्या हो सकती है उसको भी मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो सवे आपका हो गया सफेद तीतर, इसको जो है आई यू सी एन ए की स्थिति में देखेंगे तो इसको खतरे से बाहर रखा गया है। अगर इसकी हम आवास की बात करें तो भारतीय उपमहाद्वीप के मैदानी और शुष्क भाग में और पूर्वोत्तर राज्यों को छोड़कर पूरे भारत में देखने को मिलेगा। और सफेद तीतर का प्रजनन काल जो है विभिन्न स्थान पर पूरे साल होते रहते हैं। शिकारी बिल्ली आपका जो है श्वेत में शामिल किया गया है और सुंदर मैंग्रोव के जंगल और गंगा व ब्रह्मपुत्रा की घाटी के साथ हिमालय के तलहटी क्षेत्र में और पश्चिमी घाट में देखने को मिलेगा। और इसको जो है शिकारी बिल्ली को पश्चिम बंगाल सरकार ने, शिकारी है ना, शिकारी बिल्ली को जो है पश्चिम बंगाल सरकार ने राजकीय पशु, राजकीय पशु के रूप में घोषित किया है, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा।
शिकारी बिल्ली को राजकीय पशु के रूप में घोषित किया है, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये भी आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। और ये चिल्का विकास प्राधिकरण यानी कि चिल्लक में उड़ीसा के लिए जो है शिकारी बिल्ली को जो है शुभ माना जाता है, ठीक है। शुभांकर रूप से जो है इसको घोषित किया गया था। चीनी गुलाबी डॉल्फिन के बारे में आप डिस्कस करते हैं। चीनी गुलाबी डॉल्फिन जो कि हिंद प्रसा, हिंद प्रशांत जो है आपका हम्प बैंक डॉल्फिन के रूप में भी जाना जाता है और सफेद रूप में इसको शामिल किया गया है, जो कि पूर्वी भारत का समुद्री तट और पश्चिमी प्रशांत महासागर में इसको देखने को मिलता है। और साथ ही साथ इसमें जो है ये डॉल्फिन आमतौर पर उतले तटीय जल में रहती है, ठीक है, उतले तटीय जल में ये रहती है, तो इसको भी हमें ध्यान में रखने की जरूरत है। साथ ही साथ यहाँ पे हिमालय भूरा भालू जो कि ये अत्यधिक संकटग्रस्त में है, इसको जो है क्रिटिकली जोन में रखा गया है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना होगा, जो कि हिमालय की उच्च भूमि और पश्चिमी चीन और नेपाल में देखने को मिलता है। और यहाँ पे अधिक ऊंचाई वाले जो है खुली घाटियां और चरगाह में पाई जाती है, जो कि सर्वहारी प्राकृतिक रूप में देखने को मिलता है। साथ ही साथ आगे बढ़ेंगे, साथ ही साथ आगे बढ़ेंगे तो ढोल एशियन जंगली कुत्ता जो कि संकटग्रस्त के रूप में देखने को मिलेगा और एशिया के ऊंचे पहाड़ में ये पाए जाते हैं, एशिया के ऊंचे पहाड़ों में पाए जाते हैं और वर्ल्ड में जो है सर्वाधिक ढोल भारत में पाए जाते हैं। और ये ढोल जो होता है, ढोल एक प्रजाति है जो कि मांसाहारी भी होता है, ठीक है, मांसाहारी होता है, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। और अगले हम बात करते हैं नरकोंडम, है ना, हॉर्नबिल, नरकोंडम हॉर्नबिल जो कि संकटग्रस्त के रूप में जाना जाता है, जो कि अंडमान के लिए केवल एक द्वीप नरकोंडम द्वीप में पाई जाती है, केवल एक ही द्वीप में पाई जाती है नरकोंडम द्वीप, ठीक है। ये जो है आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह में देखने को मिलता है। और एशिया में हॉर्नबिल की सबसे आ, सभी प्रजातियों में जो है नरकोंडम हॉर्नबिल की घरेलू सीमा सबसे छोटी रूप देखने को मिलता है, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे कोई डाउट या कोई भी दिक्कत हो तो आप अपने दिक्कत और समस्याओं को कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता सकते हैं। साथ ही साथ अब बात करेंगे स्नो लेपर्ड के बारे में, ठीक है। इसको जो है आपका सफेद रूप में इसको शामिल किया गया है और ये आपके जो है पूर्वी हिमालय क्षेत्र में 3000 से लेकर के 4500 के मीटर की ऊंचाई पर ये, ये आपको जम्मू कश्मीर, लद्दाख, ठीक है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, इन सभी क्षेत्र में देखने को मिलेगा। तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। और ये खाने की श्रृंखला में ये शिकारी के रूप में पहाड़ी के क्षेत्र में जो है इकोलॉजिकल सिस्टम में एक हेल्दी होने का संकेत यहाँ पे मिलता है, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट बात जो अब आ रही है, ठीक है, आपका भारतीय बाघ या रॉयल बाघ, भारतीय बाघ, बाघ या रॉयल बाघ, है ना, रॉयल बंगाल बाघ जिसको कहते हैं, ठीक है, ये आपका संकटग्रस्त प्रजाति में है और ये पेपर में पूछा जा चुका है, ठीक है। भारतीय बाघ या रॉयल बंगाल बाघ ये पूछा जा चुका है।
जो कि ये संकटग्रस्त इंजर्ड में शामिल है और ये मूल स्थान भारतीय उपमहाद्वीप में और ये बाघ भारत की स्थानिक प्रजातियाँ हैं और बंगाल की टाइगर की सर्वो सबसे अधिक संख्या जो है भारत में पाई जाती है है ना। बंगाल टाइगर जो है भारत में सबसे ज़्यादा संख्या में पाई जाती है, तो इसको भी आप लोग जो है ध्यान में रखिएगा, ठीक है। बुल फ्रॉग, बुल फ्रॉग क्या है? ये खतरे से बाहर है। बुल फ्रॉग क्या है? ये इसको खतरे से बाहर कर दिया गया है, जो कि इसका मूल निवास स्थान है वो भारतीय उपमहाद्वीप है और भारत में सबसे बड़ा मेंढक, भारत में सबसे बड़ा मेंढक है, ठीक है। आपको बुल फ्रॉग क्या है? भारत में सबसे बड़ा मेंढक है और ये अंडमान निकोबार द्वीप पर जो है आक्रामक प्रजातियों में से एक माना जाता है, ठीक है। और अंडमानी फिंग ये जो है आपका अत्यधिक संकटग्रस्त है, जो कि दक्षिणी अंडमान द्वीप का एक स्थानिक तौर पर देखने को मिलता है और ये आपका जो है केवल दक्षिणी अंडमान और माउंट हेरिटेज नेशनल पार्क में देखने को मिलेगा और सदाबहार वनों में जो है छोटे पैकेट में देखने को मिलेगा और इसको जो है हम पाम की प्रजातियों में देखे, है ना, इसको देख सकते हैं। तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा, जो कि आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। ऑलवी रिडेल कछुआ, इसको हम सफेद रूप में शामिल करते हैं, जो कि भारत में उड़ीसा, भारत में जो उड़ीसा और आंध्र प्रदेश के तटीय क्षेत्र में ये घोंसले के लिए प्रसिद्ध है, इंपॉर्टेंट चीज है। जो ऑलिव रेड, रेडियल कछुआ है ये उड़ीसा में जो है, उड़ीसा में ध्यान रखिएगा, और आंध्र प्रदेश के तटीय क्षेत्र में ये क्या करते हैं, कछुआ ये घोंसला बनाते हैं। ये क्या करते हैं, घोंसला बनाते हैं। और यहाँ पे गहरा माथा जो आपका आ, वो है बीच है, वहाँ पे आपके ऋषिकुल्य नादरमुख में सबसे महत्वपूर्ण स्थान है। सबसे ज्यादा जो कछुआ है उड़ीसा में देखने को मिलेगा और ये है ना गहरा माथा के है ना तट के बीच में देखने को आपको ये मिलेगा। ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। और इसके बारे में यूपीएससी में क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ठीक है। सिविल सेवा परीक्षा में इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये जो है आपका आरीवाड़ी का प्रदर्शन करता है और ये बड़े स्तर पर घोंसले का निर्माण करता है। कछुए भी घोंसले बनाते हैं। एग्जाम में पूछ लिया गया था कि या पूछ लिया जा सकता है कि कौन सा कछुआ जो है घोंसला, है ना, कौन से कछुए जो है घोंसले बनाते हैं। तो यह आपको नाम याद होना चाहिए कि ऑलिव रिडले कछुआ जो है ये घोंसले भी बनाते हैं और ये गहरा माथा बीच पर देखने को मिलते हैं, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए इसी के साथ साथ आगे बढ़ेंगे और देखेंगे साल वनों में पाए जाने वाले कछुए। साल वनों में पाए जाने वाले कछुए इसको जो है क्रिटिकल जोन में रखते हैं, अत्यधिक संकटग्रस्त जोन में रखते हैं, जो कि पूर्वी एवं उत्तरी भारत और दक्षिण पूर्वी एशिया में देखने को मिलता है। ये, ये खतरा भोजन के लिए शिकार और सजावटी मार्क्स और अंतर्राष्ट्रीय वन्यजीव व्यापार के लिए काफी प्रसिद्ध है, तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। और साथ ही साथ यहाँ पे आगे बढ़ते हैं तो खारे जल में पाए जाने वाले कछुए, जो खारे जल में पाए जाने वाले कछुए हैं, इनको जो है अत्यधिक संकटग्रस्त प्रजाति में रखा गया, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। और ये जो है उड़ीसा के तट के नदमुख क्षेत्र में और ये सुंदरवन में पाए जाते हैं, ठीक है। ये सुंदरवन और सुंदरवन यानी कि मैंग्रोव वन के रूप में देखने को मिलता है और ये अपने स्थल से, अपने जो स्थल है वहां से ये धीरे धीरे समाप्त हो रहे हैं। और ये दक्षिण एशिया में जो है ये सबसे यानी कि सबसे बड़े कछुआ प्रजातियों में से एक देखने को मिलता है। साथ ही साथ हम देखेंगे गिर के शेर या एशियन शेर, इसको हम संकटग्रस्त प्रजाति में रखते हैं, संकटग्रस्त प्रजाति में रखते हैं। और ये कहाँ कहाँ पे देखने को मिलेगा तो गिर नेशनल पार्क, गिर अभ्यारण्य पनिया और नेशनल पार्क और मिटियाला अभ्यारण्य और गिरनार अभ्यारण्य में ये देखने को मिलेगा, तो इसको भी आप लोग जो है ध्यान में रखिएगा। गौर, ठीक है, इंडियन गौर भी इसे कहते हैं, ठीक है। और ये आपको सफेद और इसको जो है नगर होल और बांदीपुर, कामिनी और मनसून मनसून गुड़ी और ये अन्य क्षेत्र में देखने को मिलता है। और ये आपको जो है मेट्रा चिड़ियाघर में भी आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे, यहाँ पे आपका जो है इंडियन गौर का यहाँ पे जो है संरक्षण किया जा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे घी के सुनहरे लंगूर से, ठीक है, घी गोल्डन लंगूर जो है आपके संकटग्रस्त प्रजाति के रूप में देखने को मिलता है। और कहाँ पे देखने को मिलता है? घी के सुनहरे, है ना, लंगूर, यानी कि ये आपको देखने को मिलेगा असम में। और दक्षिण की बात करें तो ये दक्षिणी, हाँ, सॉरी, दक्षिणी भूटान में भी इसकी प्रजाति देखने को मिलेगी, तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। और सदाबहार एवं मिश्रित पर्णपाती वनों में ये सबसे अधिक संख्या में देखने को मिलता है। और इसको जो है ली, लीफ मंकी के नाम से भी जानते हैं, लीफ मंकी के नाम से भी जानते हैं, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। और यहाँ पे मनरेगा के, मनरेगा के तहत, मनरेगा के तहत यहाँ पे सुनहरे लंगूर के लिए जो है फल उत्पादन किया जाता है। याद रखिएगा कि ये जो है मनरेगा के तहत यहाँ पे सुनहरे लंगूर के लिए जो है फल का उत्पादन किया जाता है। यानी कि यहाँ के जो गवर्नमेंट है, है ना, असम की जो गवर्नमेंट है, मनरेगा के कुछ लोगों को यहाँ पे हायर कर रखा है और इनके लिए जो है फल का उत्पादन भी करता है, तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। साथ ही साथ अन्य कुछ बातों को भी हम आपके साथ डिस्कस करते हैं जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। ठीक है, देखते हैं एक एक और बातों को ध्यान से सुनिएगा। ठीक है, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, ठीक है, ये सारे बातों को भी आपको ध्यान में रखना है कि आखिरकार उष्णकटिबंधीय वर्षा वन क्या है। ठीक है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट रीजन क्या है, यानी कि यहाँ पे, यहाँ पे जो है आपका वनों का विस्तार होगा कहां तक, पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट से लेकर के उत्तर पूर्वी भारत तक। यहाँ पे सदाबहार वन, संगनो घाटियों के लिए एक विशाल मैदान के लिए नील, नीलगिरी के जो है शैवाल वन के रूप में देखा जाता है और इसके जो ब्रांच के रूप में जो है पश्चिमी घाट माना जाता है, तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। और यहाँ पे पश्चिमी घाट में जो है, है ना, वर्षा वनों में ये सारी चीजें जो है जीवनदायी वृक्षों की प्रजातियां देखने को मिलती है। अगर हम बात करें तो यहाँ पे कौन-कौन सी प्रजातियां देखने को मिलती है, तो यहाँ पे आपके जो है मॉस, फन लताएं और सीट बेल है, जड़ी बूटियां, झाड़ियां, ये सारी चीजें जो है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में यानी कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट रीजन में देखने को मिलती है। तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। अगर हम बात करें कि भारतीय भारतीय वर्षा वनों में स्तरीयकरण में बहुत विशेषता है। अगर हम बात करें तो त्रिस्तरीय क्षैतिज पर इसमें परत देखने को मिलता है। साथ ही साथ अगर हम बात करें इसमें तो जंतु जहाँ पे है ना पाए जाने वाले जो अन्य जीव जंतु हैं, यहाँ पे आपके जंगली हाथी हैं, गोर है, भारतीय गोर है और अन्य बहुत बड़े बड़े जानवर भी यहाँ पे देखने को मिलता है। साथ ही साथ आपको बता दें कि हाँ हुलॉक गिबन, हुलॉक गिबन ये काफी इंपॉर्टेंट है और ये केवल भारत में ही देखने को मिलेगा, ठीक है। हुलॉक गिबन ये केवल भारत में ही देखने को मिलेगा। हुलॉक गिबन ये जो है केवल भारत में ही देखने को मिलेगा, तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा बच्चे लोग, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको क्या सुनहरा लंगूर, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था, ठीक है, क्रैप्ट लंगूर जो है और फायर बंदर, ठीक है, क्रैप्ट लंगूर और लीफ मंकी यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे असम में असम मकॉक, ठीक है, सुअर पूंछ वाला मकॉक, ठीक है, और साथ ही साथ यहाँ पे शेर पूंछ वाला मकॉक, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे उष्णकटिबंधीय वन क्षेत्र यानी कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट रीजन में देखने को मिलेगा, तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। साथ ही साथ यहाँ पे शेर शेर पूंछ मकॉक जो है, ठीक है, नीलगिरी लंगूर है, स्लेंडर लॉरिस है, ठीक है, चमदागड़ है ना, चमगादड़ है, विशाल गिलहरी है, और यहाँ पे सीवेट उड़ने वाली गिलहरी, ये एक इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान में रखिएगा, सीवेट उड़ने वाली गिलहरी, ये ऐसी ऐसी चीज यूपीएससी और अन्य एग्जाम पूछने का प्रयास ज्यादा करती है जिसमें बच्चे लोग कंफ्यूज हो जाएं, तो सीवेट उड़ने वाली गिलहरी आपको जो है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट रीजन में ही मिलेगी। और नीलगिरी मैंगूस और कांटेदार चूहे, कांटेदार चूहे भी आपको जो है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट रीजन में देखने को मिलेगा, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। साथ ही साथ देखेंगे कई बातों को और भी ध्यान में रखना है, जिसमें अगर हम बात करें तो सुंदरवन जलमग्न मैंग्रोव, ठीक है, इसमें जो है मैंग्रोव की विभिन्न प्रजातियां देखने को मिलता है, ठीक है, इसमें कौन कौन सी जीव जंतु हैं इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। मैंग्रोव के ऊंचे ऊंचे क्षेत्र में आपके स्पेंडेड हिरण है, सुअर है, है ना, मॉनिटर छिपकली है, बंदर है और रॉयल बंगाल टाइगर, ये जो कि पेपर में पूछा जाता है, ठीक है, royal Bengal tiger, royal Bengal tiger ये पाए जाते हैं। और साथ ही साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि सुंदरबन के जलमग्न मैंग्रोव क्षेत्र में यहाँ पे समुद्री गाय भी देखने को मिलता है, समुद्री गाय भी देखने को मिलता है, डिगोग भी देखने को मिलता है। और ये आपको इसमें कौन-कौन से क्षेत्रों को शामिल किया गया है तो याद रखिएगा मन्नार की खाड़ी, ठीक है, मन्नार की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के तट पाए जाने वाले जीव है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पाए जाने वाले तट, इन सभी चीजों को जो है इसमें शामिल किया जाता है। आगे बढ़ेंगे और हम कुछ बातों को और भी ध्यान में रखने वाले हैं, जिसमें हम देखेंगे नेशनल पार्क के बारे में। ठीक है, अब हम नेशनल पार्क के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। कौन-कौन से पार्क है, नेशनल पार्क बनाने के लिए क्या आवश्यकता है, क्यों नीड पड़ी कि नेशनल पार्क बनाया जाए, क्या लगता है, इन सभी बातों को हम ध्यान देंगे। एक एक करके आप समझने का प्रयास करिएगा। आखिरकार जो नेशनल पार्क है 1972 वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के माध्यम से, ठीक है, जैव विविधता और प्राकृतिक इकोलॉजिकल सिस्टम को जो है, है ना, डेवलप करने के लिए, बचाने के लिए, उनको सुरक्षित रखने के लिए जो है नेशनल पार्क बनाने की घोषणा करता है। यानी कि किसी भी प्रकार के जीव जंतुओं को जो आज आप संख्या में कमी देख रहे हैं, आई आईयूसीएन के द्वारा जो रिपोर्ट आ रही है, उस संख्या को बढ़ाने के लिए जो है नेशनल पार्क का निर्माण किया गया है। और इसमें जो है शिकार और अन्य जीव जीव जंतुओं को जो है मारने पर प्रतिबंध लगाता है। ठीक है, वर्तमान समय में टोटल जो है 106 नेशनल पार्क हैं। उन सभी के बारे में जो महत्वपूर्ण है उसके बारे में एक एक करके मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। ओनली फॉर जो इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे, मैंने आपको बताया कि नेशनल पार्क वर्तमान में एक सौ टोटल, टोटल जो है 106 है। और सबसे पहले हम national park Nanda Devi national park जो कि उत्तराखंड में स्थित है, इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। इसको जो है यूनेस्को के द्वारा, इसको जो है यूनेस्को के द्वारा 1988 में, 1988 में विश्व विरासत स्थल में, है ना, विश्व विरासत स्थल के रूप में इसको घोषित किया गया है। और नंदा देवी नेशनल पार्क जो है फूलों की घाटी नेशनल पार्क के रूप में नंदा देवी जैव मंडल आगार का भी निर्माण करती है। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा कि नंदा देवी जो है नेशनल पार्क और यहाँ पे फूलों की घाटी नेशनल पार्क दोनों के साथ मिलकर के यहाँ पे नंदा देवी, नंदा देवी जैव मंडल आगार का भी निर्माण करती है। और ये 2004 में, इसको जो है 2004 में यूनेस्को में सुरक्षित जैव मंडल के लिए जो है वैश्विक नेटवर्क के स्थान पर दिया गया था। और इसको जो है उत्तर भारत में, उत्तर भारत में उत्तराखंड के, उत्तर भारत में उत्तराखंड के चमोली, यानी कि चमोली जिले डिस्ट्रिक्ट में गढ़वाल जिले में जो है नंदा देवी चोटी के आसपास एक नेशनल पार्क के रूप में इसको डेवलप किया गया था। यहाँ पे आप सोच रहे होंगे कि कौन-कौन सी प्रजातियां देखने को मिली या देखने को मिल सकती है, तो एशियन काला भालू, है ना, हिम तेंदुआ, भूरा भालू, है ना, ब्लू सिप, हिमालय कस्तूरी मृग, हिमालयन, है ना, तहर, लाल लोमड़ी, ये सभी ये सभी जो है यहाँ पे जीव जंतुओं को यहाँ पे सुरक्षित किया जाता है, सुरक्षित किया जाता है और यहाँ पे नेशनल पार्क के रूप में इसको डेवलप किया गया है, ठीक है। तो इसको भी आपको ध्यान में रखना होगा। साथ ही साथ कुछ महत्वपूर्ण और बातों को ध्यान में रखना है, जिसमें हम देहिंग पटकई हाथी सुरक्षित क्षेत्र, एलिफेंट रिजर्व क्षेत्र के बारे में डिस्कस करते हैं, जो कि असम में है, जो कि आपके असम में है। इस सभी को मैं एक मैप के माध्यम से भी आगे आने वाली क्लास में आपके साथ डिस्कस करूँगा, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें हम असम के, ठीक है, असम के कोयले और तेल के जो समृद्ध समृद्ध इलाका है, जहां पे सबसे ज्यादा मात्रा में देखने को मिलता है, डिब्रूगढ़, ठीक है। डिब्रू हाँ, डिब्रूगढ़ में जो है तिनसुकिया और तिनसुकिया और शिवसागर में ये क्षेत्र पूरी तरह से फैला हुआ है। तिनसुकिया, डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया, ठीक है, तिनसुकिया और शिवसागर में ये क्षेत्र जो है फैला हुआ है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। और इसमें जो है देहा, ठीक है, देहिंग पटकई वन्यजीव अभ्यारण्य जे, ठीक है, जो पर वर्षा वन के रूप में देखने को मिलता है। और यहाँ पे प्रजाति इस क्षेत्र में जो है मिलने वाले दुर्लभ जीव, ठीक है, दुर्लभ जीव फ्लाइंग फॉक्स, ठीक है, सांबर, वर्किंग, ठीक है, यहाँ पे जो है आपका, ठीक है, वर्किंग डियर, भौंकने वाला हिरण, ठीक है, वर्किंग डियर जो कि भौंकने वाला हिरण है, जंगली सुअर, ठीक है, इंडियन गोर, ठीक है, इंडियन गोर, सीरो, ठीक है, माल्या, और यहाँ पे विशाल विशाल जो है गिलहरी के रूप में देखने को मिलता है। साथ ही साथ यहाँ पे, साथ ही साथ यहाँ पे व्हाइट विंग्ड वुड, ठीक है, यहाँ पे व्हाइट विंग्ड वुड डार्क दुर्लभ लुप्त प्राय श्रेणी में इसको शामिल किया गया है। और यहाँ पे जो है राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड जो बोर्ड को जो है यहाँ पे संरक्षित क्षेत्र में कोयला खनन को मंजूरी दे गई है, दे दी गई है। तो ये आपको याद रखना होगा कि जो आपका देहिंग पटकई हाथी संरक्षित क्षेत्र है, यहाँ पे कोयला खनन को भी जो है मंजूरी दी गई है, ठीक है। और ये एग्जाम में पूछा भी जा सकता है कि किस नेशनल पार्क से, किस नेशनल पार्क से जो है कोयला खनन या कोयले की माइनिंग की जा रही है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ये भी आपको पता होना चाहिए कि आपके देहिंग पटकई हाथी संरक्षित क्षेत्र से जो है कोयले की माइनिंग भी की जा रही है। आगे बढ़ेंगे तो मिलेगा हमारा पन्ना टाइगर रिजर्व, जो कि एमपी में है, जो कि एमपी में है, और इसको यूनेस्को और मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के तहत इसको डेवलप किया गया है। इसमें वैश्विक नेटवर्क में इसको शामिल किया गया है और इसमें वर्तमान में 18 अधिसूचित जैव मंडल, 18 अधिसूचित जैव मंडल संरक्षित क्षेत्र, जिसमें 12 एमबीए यानी कि मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के तहत इसकी पहचान की गई है। और इसमें पठारों के ढलान पर बबूल के वृक्ष बहुत मात्रा में पाए जाते हैं। यहाँ पे पठारों की जो ढलान है, यहाँ पर बबूल के वृक्ष बहुत मात्रा में पाए जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे नील गाय, चिंकारा, चीतल, बाघ, तेंदुआ, ये सभी जानवर यहाँ पे देखने को मिलता है। और ये टाइगर भाई साहब भी आपके जो है इधर पन्ना टाइगर रिजर्व में भी देखने को मिलते हैं, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। साथ ही साथ आपको कोई दिक्कत या कोई समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में लिखते रहें, ताकि है ना आपकी जो समस्या है उसको है ना समाधान किया जाए। ठीक है, आगे चलते हैं। आप देखेंगे एरविकुलम नेशनल पार्क जो कि केरल में स्थित है, ठीक है, जो कि केरल में स्थित है। और यहाँ पे एक विशेष प्रकार का फल पाया जाता है, यहाँ पे एक विशेष प्रकार का फल पाया जाता है, ठीक है, नील कुरिंजी, ठीक है, नील कुरिंजी जो कि ये आपका नील कुरिंजी जो है फूलों का घर भी कहा जाता है, नील कुरिंजी को फूलों का घर भी कहा जाता है, ठीक है, इसको फूलों का घर भी कहा जाता है क्योंकि ये फूल जो है 12 साल में एक बार खिलता है, 12 साल में एक बार खिलता है और इसको नील कुरिंजी फूलों का घर भी कहा जाता है। और ये कहाँ पे खिलता है? तो ये आपका जो है एराविकुलम नेशनल पार्क केरल में खिलता है, ठीक है, केरल में खिलता है। और इसको इस पार्क में जो है संकटग्रस्त नीलगिरी तहर की सर्वाधिक संख्या पाई जाती है, ठीक है, नीलगिरी तहर की सबसे ज्यादा संख्या यहाँ पे पाई जाती है। और साथ ही साथ यहाँ पे केरल में, ठीक है, इगडी जिले में, इगडी जिले में जो है दक्षिण पश्चिमी घाट के हाइजेंस में इसको स्थित है ना, हाइजेंस में इसको जो है स्थित है ना, इसकी लोकेशन देखी जा सकती है। साथ ही साथ ये जो नेशनल पार्क है ये आपका राजमलई क्षेत्र काफी टूरिज्म के लिए भी जाना जाता है, काफी टूरिज्म के लिए भी इसको जाना जाता है, ठीक है। इसमें घास के मैदान हो गया आपके, ठीक है, वन हो गया, नेशनल पार्क हो गया, ये सारी चीजें देखने को मिलती है। और साथ ही साथ यहाँ पे दुर्लभ स्थलीय एपिफाइट और आर्ट्रिक जंगलीय वल्सम, ये सारे वनस्पति भी यहाँ पे देखने को मिलती है, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं, आगे देखेंगे तो गोरमुरा नेशनल पार्क, ठीक है, ये कहाँ पे देखने को मिलेगा? तो ये आपका जो है पश्चिम बंगाल, ठीक है, जलपाईगुड़ी में देखने को मिलेगा, पश्चिम बंगाल जल है ना, जलपाईगुड़ी में आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो है आपका, यहाँ पे जो है गुरमोरा जो 1949 में, 1949 में भारतीय गैंडों की आबादी के आधार पर एक वन्यजीव अभयारण्य घोषित किया गया, वन्यजीव अभयारण्य घोषित किया गया था। और ये आपका जो है नेशनल पार्क पूर्वी हिमालय के तराई क्षेत्र में स्थित है और ये रोलिंग वन और रिवाइनर घास के मैदान यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है, इसको दोबारा, इसको जो है दोबारा भी कहते हैं, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना होगा, इसको भी ध्यान में रखना होगा, ठीक है।
ठीक है, दिहांग पटकई वन्यजीव अभ्यारण्य असम में, जैसा कि मैंने आपको पिछली बार, पिछली उसमें दो तीन स्लाइड पहले ही बताया था कि ये असम की राज्य सरकार के द्वारा जो है वन्यजीव अभ्यारण्य असम के रूप में सातवां नेशनल पार्क इसको घोषित किया गया था, जो कि मैंने अभी आपको बताया था। और एमपी अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बाद असम का ये सातवां, ठीक है, नेशनल पार्क का, ठीक है, और देश का दूसरा सबसे ज्यादा नेशनल राज्य वाला जो है नेशनल पार्क राज्य वाला ये बन गया है, जिसमें वनस्पति है, वन्यजीव यहाँ पे अधिक मात्रा में देखने को मिलती है, ठीक है। दिहांग पटकई नेशनल पार्क यहाँ पे जो है, और दिहांग पटकई वर्षा वन के नाम से भी जाना जाता है। इसमें मैंने आपको बताया था हाथी, ठीक है, हुलोक गिवन, बाघ, तेंदुआ, क्लाउड तेंदुआ, सुनहरी बिल्ली, फिशिंग कैट, सांभर, हॉग डियर, सफेद पंख वाला बत्तख, ठीक है, और इसको जो है पूर्व में और अमेजन के रूप में भी जाना जाता है, पूर्व में अमेजन के रूप में भी जाना जाता है, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। मेलघाट टाइगर रिजर्व के बारे में आप डिस्कस करते हैं, मेलघाट टाइगर रिजर्व के बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। मेलघाट टाइगर रिजर्व के बारे में डिस्कस करते हैं, कहाँ पे, तो ये महाराष्ट्र में स्थित है और ये आपका जो है, ठीक है, मेलघाट टाइगर रिजर्व आपके एमपी और महाराष्ट्र के वन क्षेत्रों के बीच में महत्वपूर्ण गलियारा बनाता है। ये क्या है कि एमपी और महाराष्ट्र के क्षेत्र में, एमपी और महाराष्ट्र के क्षेत्र में देखने को मिलता है, ठीक है, एमपी, ठीक है, आपका एमपी और ये आपका जो है महाराष्ट्र के क्षेत्र में देखने को मिलता है। कुछ हिस्से आपस में ये मिलते हैं, कुछ हिस्से आपके आपस में, ठीक है, आपस में ये मिलते हैं और ये महत्वपूर्ण गलियारा बनाता है जो कि सतपुड़ा ठीक है, पर्वतमाला और वनों की निर-, निरंतरता यहाँ पे सुनिश्चित करता है। यहाँ पे सूक्ष्म पर्णपाती वन के रूप में भी पाए जाते हैं और यहाँ पे टीक के जो वृक्ष हैं वो सबसे प्रमुख रूप से देखने को मिलते हैं, तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, भारत का पहला लाइकेन पार्क, जो कि आप सभी को पता होना चाहिए, भारत का, भारत का पहला लाइकेन पार्क ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा, तो ये उत्तराखंड के सबसे बड़े जैव विविधता पार्क में देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आध्यात्मिक, ठीक है, यहाँ पे आध्यात्मिक और साथ ही साथ धार्मिक मानव स्वस्थ सौंदर्य से संबंधित प्रजातियों का यहाँ पे विकास किया जाता है। इस पार्क में आपका जो, आ, आपका जो है जुरासिक युग में लाइकेन हो गया, काई हो गया, शैवाल हो गया, ठीक है, इन सभी का यहाँ पे जो फन और बरगद और अशोक जैसे अशोक जैसे जो है विशाल और बड़े बड़े पेड़ यहाँ पे, पेड़ों को जो है यहाँ पे संरक्षित किया जा रहा है, सुरक्षित रखने का प्रयास किया जा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे विलुप्त होने की कगार पर खड़े पौधे जो हैं, इसमें जर्मन जर्मन प्लाजा को यहाँ पे सुरक्षित करने का प्रयास किया जा रहा है और इस नेशनल पार्क का बनाने के पीछे क्या उद्देश्य हो सकता है, तो यहाँ पे जैव विविधता को बचाने के लिए जागरूक करना है। यहाँ पे जैव विविधता को बचाने के लिए जागरूक करना है, तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा, ठीक है, इसको भी आपको जो है ध्यान में रखना होगा, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे, ठीक है, कुछ पॉइंट को और देख लेते हैं। जंतु अन्वेषण हो गया, एनिमल डिस्कवर एनिमल डिस्कवरी 2019, और इसमें जो है वनस्पति आपका जो है एनिमल, ठीक है, एनिमल डिस्कवरी 2019 और प्लांट डिस्कवरी 2019 दोनों को जो है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा पूरे साल में जो है रिपोर्ट तैयार की जाती है, ठीक है। साथ ही साथ इसमें जो है आपका सरतोक मगध, जो कि झारखंड के कृषि क्षेत्र में जो है बिल खोदने वाले मेढक की खोज की गई है, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा सर, ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। ये क्या है कि झारखंड में खेत में क्या होता है, बिल खोदता है, ये मेढक है, एक मेढक की प्रजाति है, ठीक है। और इसमें जो है ओमो, ठीक है, आमोम नागमिस, जो कि एक प्रकार का जंगली अदरक है, ठीक है, जो कि नागालैंड के कोहिमा प्राणी ने इसके पीछे है ना जंगल में खोज की थी, ठीक है। टेरिस सुपेरियन, जो कि एक जंगली फर्न है, जो कि नॉकवेल केरल और बल्कि ये तमिलनाडु महाराष्ट्र में पाई जाती है, ठीक है। साथ ही साथ इसमें जो है नेमसिम्स आडवाणी और जो कि ये चट्टानों और फरौन छिपकली, ये सारी चीजों में जो है पश्चिमी घाट की स्थिति के रूप में देखने को मिलती है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश के तवांग और क्षेत्र में पाए जाने वाले जो है गोल्वर टील बरंग, ये सारी चीजें यहाँ पे देखने को मिलती हैं, ठीक है। और आज हम अंतिम क्लास की ओर बढ़ रहे हैं, ठीक है, अंतिम क्लास की ओर बढ़ रहे हैं। इसमें हम वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 अनुसूचियों के बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। ये आपका दो मिनट का है, ठीक है, इसको ध्यान से देखिएगा कि 1972 जो एक्ट है वन्यजीव संरक्षण अधिनियम, इसमें किन किन बातों को ध्यान में दिया गया है और इसमें किन छह सूचियों को संरक्षण के लिए प्रयोग किया गया है। इन छह सूचियों को जो है संरक्षण के लिए प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो इसमें जो है 1972 में छह सूचियां हैं, जिसमें सभी प्रजातियों को अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। अनुसूची एक से लेकर के चार तक, ठीक है, अनुसूची एक से लेकर के चार तक, अनुसूची एक से लेकर चार तक, इसमें जीवों का शिकार, इसमें अनुसूची एक से लेकर चार तक जीवों का शिकार, तस्करी और जीवों का अवैध व्यापार प्रतिबंध है। अनुसूची एक से लेकर चार तक आप जीवों का शिकार नहीं कर सकते हैं, तस्करी नहीं कर सकते हैं, अवैध व्यापार नहीं कर सकते हैं, उनको मारपीट नहीं कर सकते, ठीक है। और अनुसूची ठीक है, अब हम इसको थोड़ा सा अलग अलग कैटेगरी में विस्तार से थोड़ा सा जानते हैं। ठीक है ठीक है, इसको भी ध्यान दीजिएगा आप लोग। ठीक है, अनुसूची एक तथा अनुसूची दो, भाग दो में किन बातों को ध्यान में रखा गया है? अनुसूची एक तथा अनुसूची दो, भाग दो में किन किन बातों को ध्यान में रखा गया है? तो इसमें जो है वन्य जीव को पूर्ण रूप से सुरक्षा प्रदान करता है। जो वन्य जीव हैं उनको पूरी तरह से सुरक्षा प्रदान करेगा। ठीक है, अगर कोई इनको सताते हुए या मारते हुए दिख जाता है, ठीक है, दिख जाता है तो उसके खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज किया जाता है, आपराधिक मामला दर्ज किया जाता है। अनुसूची एक में है ना किन किन को शामिल किया गया? शेर हो गया, ठीक है, ठीक है, पूंछ वाला मकौक हो गया, गेंडा हो गया, ग्रेट इंडियन बर्ड्स हो गया, ठीक है, और साथ ही साथ आपका जो है नरकोडम हॉर्नबिल हो गया, निकोबार, मैकपोड, काला हिरण, इन सभी चीजों को इसमें शामिल किया। और सूची अनुसूची दो में यानी कि विशेष मैकॉक हो गया, धोल किंग हो गया, कोबरा हो गया, और उड़ने वाली छिपकली। आपको ये पूछा जा सकता है कि उड़ने वाली छिपकली, ठीक है, उड़ने वाली छिपकली जो कि वर्ल्ड प्रोटेक्शन एक्ट जो है, ठीक है, वर्ल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, वो किस अनुसूची में उड़ने वाली छिपकली को शामिल किया गया है? तो अनुसूची दो में, और हिमालय भूरा भालू को भी इसमें शामिल किया गया है, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए अंतिम में अनुसूची तीन और चार के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, जिसमें जीवों के संरक्षण के बारे में, संरक्षण में जीवों को संरक्षण प्रदान किया गया है, परंतु अपराध के तहत दंड अनुसूची एक और अनुसूची दो जितना ज्यादा नहीं है। ठीक है, एक दो में जितना सजा मिलना चाहिए था उतना सजा इसमें नहीं मिलेगा, पर सजा मिलेगा जरूर, पेनल्टी जरूर देनी पड़ेगी, तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। अनुसूची तीन में शामिल जो है आपका हयान हो गया, नील गाय हो गया, गोरल, भौंकने वाला हिरण, इसको ध्यान में रखिएगा, भौंकने वाला हिरण को। अनुसूची चार में आपका जीव, मंगूस, गिद्ध, ये सारी चीजें। अनुसूची पांच में, ठीक है, जीवों को वार्मिंग कहा जाता है, ठीक है, इस अनुसूची में शामिल जीवों को वार्निंग कहा जाता है जो कि शिकार किया जा सकता है। ठीक है, अनुसूची पांच में जीव समूह, मंगूस, कोआ, चम, है ना, चमगादड़, ये सारी चीजें शामिल है। और अनुसूची छह में पौधे तथा उत्पादों का संग्रहण और कृषि व्यापार तथा निष्कर्षण प्रतिबंधित है। अनुसूची छह में आपके जो है पौधे, रेड पांडा, ब्लू पांडा और है ना पिचर प्लांट, बेडम, ठीक है, ये सारे और लेडीज स्लीपर, आर्किडेड, ये सारी चीजें शामिल हैं। तो इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा, इन बातों को भी ध्यान में रखना होगा। ठीक है, कोई डाउट आपके हो तो आप अपने डाउट को बता सकते हैं।
ठीक है, कोई डाउट हो तो आप अपने डाउट को बता सकते हैं। ये आज हमने डिस्कस किया पूरा आईयूसीएन का कैटेगरी। इसमें हमने आपको बताया कि इसकी स्थापना कब हुई, इसके अंतर्गत कौन-कौन से जानवर आते हैं, इसका मुख्यालय कहाँ पे है, और साथ ही साथ मैंने आपके जो है कुछ नेशनल पार्क जो कि इंपॉर्टेंट थे, एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण थे, उसके बारे में आप सभी के साथ डिस्कस किया, जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण था। फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. चलिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।